उसने कहा कि उसके तरक्के की पीछे आप ही का हाथ है आपकी प्रैणा और आशिर्वात से वो अस्पताल बनाने में कामियाब हुआ और हाँ आपकी डाट फटकार को वो कुछ पत्थर, छैनी, फल, धर्ती वो क्या? पत्राश में झाल कinté है लेत। नमस्कार दोस्तों कैसे हो सभी मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे दोस्तों अभी मैं पहुचा हूँ भारत के गुजरात राज्य के बनास्काथा डिश्चिक में बनास्काथा डिश्चिक में एक सहर पड़ता है सहर का नाम है पालनपुर और पालनपुर से लगबग 16 किलोमेटर की दूरी पे एक जगह पड़ती है जिसको वालाराम पैलेस बोलते हैं वैसे इस जगह का नाम है वालाराम पैलेस दोस्तों यह जो है यह पालनपुर से लगबग 16 किलोमेटर की दूरी पे है और राजिस्तान का जो आबु रोड है वहां से लगबग 42 किलोमेटर दूरी तो हम अभी आए हैं आबु रोड से तो पीछे मेरे आप लोग देख रहे होंगे देखो वहां पर पवन चक्की है इस तरह की पवन चक्की को करनारजन फिल्म में दिखाए गया था तो जब मैं वहां पर गया था ना करनारजन के गाओं में बीलवाडी में उसकी वीडियो चैनल पर पड़ी हुई है आप लोग जाके देख सकते हैं इस तरह की जो चक्की थी वो उस टाइम पर बन थी और यहां पर यहां पर यह चलती हुई मिली है तो मैंने सोचा इसी के स आई थी फिल्म का नाम था सूरे बंसम फिल्म की जो सूटिंग हुई है ना वह वालाराम प्रताप की हवेली दिखाए गया है तो चलते हैं आज वालाराम प्रताप की तरफ दोस्तों अभी जो वालाराम पैले से मैं उसके गेट के पास पहुंच चुका हूं यह एंट्री लोग हैं अभी टिकेट लेते हैं और टिकेट लेके अंदर चलते हैं हमने टिकेट ले लिए हैं हम दो लोग हैं तो हमने दो टिकेट लिए जो 600 रुपए के आए हैं और यहां पर गेट बना हुआ है जिससे हम अभी अंदर जाने वाले हैं गेट का भी काफी खूब सूरत भृभ नजारा है Simpson और यह वाला रोड एक साइट गया यह कहां के लिए जाता पालनपुर के तरफ जाता है हम अभी आते इस रोड से हम अभी आई है आबू रोल जो राजिस्तान में पड़ता है यह इनद जाता है पालनपुर गुजरात की साई है और यह वाला कि wheel is इडिवेला किधारि अम्बाजी टेंपल यह व्य dispos consideration जाता है एला अमगाजी टेंपल हमने वहां पर जो कि दोस्तों हमें जो टिकेट दिया गया है ना 300 रुपेगा उसमें हम 300 रुपेगा नास्ता पानी कर सकते हैं यानि एक बंदा 300 रुपेगा नास्ता पानी उपर कर सकता है कि दोस्तों अभी मैं अंदर आ चुका हूं पीछे मेरे आप लोग देख पा रहे होंगे यह वलराम पहले से और इसका जो सुरूआत का सीन है फिल्म जब सुरू होती है तो एक सीन इसका इसी प्रकार से लिया गया है जहां पर मैं भी खड़ा हूं यह देखो ग्राउंड है तो यहां पर पंचाय टाइप की लगी रहती है जिसमें कैमरा उस साइट से एंगल किया जाता है और पीछे यह इसका भी नजारा है तो एक बार वहीं पर खड़े होके आपको दिखाते हैं दोस्तों जब फिल्म की शुरूआत होती है तो पहले इसका नजारा कुछ इस प्रकार से दिखाया जाता है जिसमें यहां पे गाउं के लोग खड़े रहते हैं और जो ठाकुर भानु परताब जी होते हैं यानि अमिताप बच्चन वह अपने जनम दिन के अफसर पर यहां पर गरीबों को कपड़े बाटते हैं कंबल साइद बाटते हैं यहां पर कहीं खड़े होके तो वह वाला सीन इस प्रकार से लिया गया है जिसमें पूरी हवेली दिखती है इसी प्रकार से और उस टाइम पर साइद देखो यह पेड़ दिख रहते साइद एक तो यह वाला साइद पेड़ था यह छोटा था और एक वह सामने वाला आम का पेड़ यह दोनों पेड़ उस टाइम पर छोटे थे तो वह वाला सीन यहीं से लिया गया है और बहुत सारे सीन इस हवेली के अ कि चलते हैं एक वारी अंदर और अंदर से दिखाते हैं फिर इसावेली को यहां पर साधियां बगेरा भी होती है और यह जो गाड़ी है ना यह इसी के अंदर चलती है यह बैटरी वाली गाड़ी है हावेली काफी खूबसूरत है और उस साइड से अंदर चलेंगे और उसी साइड से साइड अमिताब बच्चन जी निकलते हैं पहली बार कि दोस्तों जो भानुप्रताब होते हैं ठाकूर भानुप्रताब जब यहीरा ठाकूर शाधी पर लेते हैं राधा के साथ तो यहां बंदुग लेके खड़े रहते हैं इस साइड में और हीरा ठाकुर और राधा यहां पर खड़ी रहती हैं यह लाइट है सैम बैसे आज भी लगी हुई है यह गमला यहीं के ही रखा है जहां पर था और पीछे का पहारा आप मैच कर सकते है सेम वोई नजारा है जब वो उनकी प्रॉपटी के कागज मतलब फैक के मारते हैं कि यह लोग यह तुम्हारे हिस्से की प्रॉपटी है और मतलब तुम से भी बेकार है यह लड़की जिसने तुमारा हाथ थामा है वह वाला डायलोग होता है तब वो यहीं पर खड़े रहत तो जब फिल्म की जब वो सूटिंग हुई थी तो उस टाइम पर यहां पर हमता बच्चन जी खड़े रहते हैं एक सीन उनका यहीं से लिया गया है अंदर चलते हैं कि यहां पर क्या देखो कुछ फिल्म स्टारों के फोटू लगे हुए है दोगो यह रेखा जी का है यहां पर दिल है तुम्हारा फिल्म की भी सूटिंग हुई है उस टाइम का फोटू है यह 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 बहुत अगया यह प्रीटी जिन्टा का है और यह जो कादर खान जब सुर्व अंसम में जो रॉल किया था ना उस टाम का फोटो लगा हुए यह मुकेश खन्ना और बीच में यह अमिताब बच्चन सुर्व अंसम फिलम में यह देखो यह अमिताब बच्चन उपर लेखा हुए वलराम पैलेस रिजोर्ड स्री अमिताब बच्चन एट वलराम पैलेस सुर्व अंसम में यह सीन लिया गया था इसी के अंदर यहां पर यहां पर आमिर खान का फोटो लगा हुए सर इसके ओनर कौन है अभी अभी इनके ओनर वो है और शक्षक्षा जो आमिर खान के ऋपम है है अच्छो प्रॉपर्टी जो बनाई हुई है इनका नाम थे ताले मोगत था अच्छो यह नहीं बनाये था इसको लोकल लाब थे और जब आई तो यह इस टाइफ का था कि 1993 के अंदर कि पर चार यह पांट साल हो गया ता इस तरह कि अच्छा जो बाहर अम्रिश्पुरी का जो फोटू लगा हुए वो किस टाम का है यहां पर चड़ोतर करके गाउं है यहां पर एक स्कूल है बहुत बढ़ी तो उसके अम्रिश्पुरी तो उनको जो फ्रेंड थे वो यहीं पर उतार रहता आप आप डाले से यहां पर कौन कौन सी मूवियों की सूटिंग हुई है हिंदी यहां पर शूर्य बंशम की भी आपके सामने हुआ है क्या आप कितने दिनों से जॉब करना है इस होटल के अंदर मैं करीब यहीं 30 साल से दोस्तों आभी हमने क्या है परमीशन लेली है एक बार ऊपर चलते हैं इसके और ऊपर से भी देखते हैं आप लोग ने देखा जब अमता बच्चन वहार निकलते है तो एक हिरन का सिर्क लगा हुआ होता है वह हमने पूचा था तो भाई सामने बताया देखो उपर लगा हुआ है अधिया न यहां पर यह लगा हुआ है इधर से देखिए कितना खुफ्सूरत ना रहा है इधर यह पूरा गार्डन है और ऊपर पहार देखना है इस होटल के को रोम दिखाते हैं आपको कि दोसा एक नमबर रोंगा कि अब आप कर दो कर दो कर दो कर दो कि आप सूरे बंचम जो पिचर सूथ हुआ था उस टाइम पर आप थे यहां पर गया के अपके सामने हुआ है यह वासी बहरें फील यह जो कादर खान आथे टलेइल यहिए ञेते है जसको फोटू कीशते हैं वो लेके कि कि यही kitchen लड़की कहते हैं यह वही वाली तलवार है यह वही वाला सीन इदर से लिया गया है और काफी खूबसूरत यहां के कम रहे हैं दोस्तों इसके सामने यहां पर एक खूबसूरत गार्डन बना हुआ है इस गार्डन में भी सील लिए गए हैं जब हीरा ठाकुर के जो अस्पताल बनवाते हैं मुक्त अस्पताल गरीबों के लिए उसका जब उद्गाटन होता है तो जो ठाकुर भानु प्रताप होते हैं वो देखने जाते हैं चुपके से और उनकी जो माँ होती है वो भी चुपके से देखने जाती है जो हीरा ठाकुर की माँ होती है तो वो दौनों लोग फिर कबूतरों को दाना डाल रहे होते हैं इसी गार्डन के अंदर तो पीछे उसका उद्गाटन होता है तो वो लोग बातें करते हैं कि बहुत ज़्यादा भीड़ती ऐसे करके वो लोग दौनों चुपके से जाते हैं तो वो वाला सीन यहीं से लिया गया है आप एक बारी मैच कर सकते हैं और बहुत ही खुबसूरत नखार आ रहा है यहां से होटल का वर हैं यहां से एक सीन यहां से लिया गया है जब हीरत हगो ट्राकटर को नहला वीर Turkey's relativ करते हैं तो उनके भाई करते कि सेहर से कुछ खास महमान आ रहे हैं तो मैं उनका ख्याल रखना है वो सीन यहां से लिया गया जिसमें अमिता पच्चंजी जो होते हैं हीरा ठाको वो यहां पर टेक्टर को नहला रहे होते हैं यहां एक गाड़ी खड़ी रहती है और उपर से उनके दोनों भाई नीचे आते हैं उतर जिसमें देखो यह जो खिड़की है ना इसके यह सीसे आज भी ऐसे गया सी दिख रहे हैं तो फिल्म के अंदर एक सीन यहां से लिया गया था और जो टेक्टर वो नहला रहे थे वो इधर खड़ा हुए तो चलते हैं उधर और वो टेक्टर को भी देखते हैं दोस्तों यह वही टेक्टर है जिसको हीरा ठागर नहलाते हैं और इस पर अभी गया कलर कर दिया है इसको यह लोगों ने इसी वजह से सम्हाल के रखाया है कि यह फिल्म के अंदर के यूज किया गया था और यहां पर यह इनका रेश्टूरेंट एरिया है दोस्तों जिस building में कादरखान और सोंधरया जो है हिरोईन और वो सारे लोग जो आते हैं वो सब इस building में रहते हैं तो एक scene लिया जाता है यहाँ से जहाँ पर वो लोग चाय पी रहे होते हैं बैठके इसी गार्डन में तो इसका ऐसे नजारा है कुछ जिसमें आप पीछे इ तो वह सीन यहां से लिया गया है और उसके बाद क्या रहता है कि जो हीरोन रहता है सौन sickness उनके मम्मी और पापा आते हैं तो फिर एक उसी लिया जाता है यहां उनकी गाड़ी रुकती है यहां पर इस यगाय पर और जिसमें जो सीन लिया जाता है वो उपर इन सीडियों से चड़े के उधर से आते हैं और केमरा उनका इन सीडियों पर अंगिल किया गया था एक बार उपर चल के दिखा देता हूं यहां से कcel ए Пока एकसी इहां से लिया गया है जिसमें वह पर खड़ी रहती है गाड़ी जिससे हमताबच्र सामान निकाल रहा होते हम और जो हीरोण होती और उनकी Maa और पिता जी इधर से जा रहे होते हैं तो वो कहते हैं कि आप उनको सामान लाने के लिए को भोल रही हैं तो वो यह से लिया गया है और जो लोग रहते हैं नहीं लिखा सकता उसलिए अंदर से नहीं से वह से पासट हूए थे काफ़ी सांदार होटल है तो अभी मैं वालाराम पैलिस के जो रेस्टोरेंट है उसके पास पहुंच चुका हूँ जो हमने 300 रुपर पे की है ना और 300 रुपय में खाने के लिए मिलेगा आपgebac के खासके हैं तो अन्दर चलेंगे अंदर मैनू बगेरा जो भी होगा वो आपको दिखाएंगे और खाना जो भी खाएंगे अंदर दिखाएंगे और रेस्टोरेंट भी आपको दिखाएंगे झाल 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 तुम्हारे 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 अक्समिया करो करें कि दूस्तों अभी हम खाना खागे बाहर निकल लिये हैं और जो खाना था काफी अच्छा था मतलब लग टेश्ट इसका काफी लाजवाब था यह जो पहले से यह बनास नदी के तठ पर बना हुआ है यह नीचे से देखो बनास नदी निकल रही है यहां से हलांके अभी किया है किसमें पानी नहीँ है पूरी सुकी हुई है लेकिन बरसात के महिने में यहां पर बहुत जादा पानी हो जाता है है और इस साइड़ बनात का मंद्र रहें किस नाम से हो लाराम बहले-नात का टेंपल है यहां वीडियो में हम दो लोग आये थे हमां मैं था और मेरे साथ थे विराट दत्जी जो आबू रोट से हैं वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल पर अगर आप नए हैं पहली सोसी थी कितने अधूरे धीरे धीरे रूंग सजाए तूने करती उनको करती वादा है वादा चाहेंगे तुमको जीवन से ज्यादा है वादा वादा